तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भौतिकी के सेट नंबर थ्री पे, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है। अगर आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहते हैं तो एक दवाई के साथ कह सकते हैं कि ये आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा और पूरी उम्मीद से कह सकते हैं कि ये वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहते हैं तो ये वीडियो आपके एग्जाम्स के व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो मेरा उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, इसके पहले मैंने 68 क्वेश्चंस पे डिस्कस कर चुका था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस था फिजिक्स के। तो आपने अभी तक वो सेट नहीं देखा है तो जाकर चैनल पर देख सकते हैं, आई बटन पे उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं उन 69 से। तो जो मेरा क्वेश्चन है, ध्वनि के किस लक्षण के कारण कोई ध्वनि मोटी या पतली होती है? तो देखिए तरातो पिच के कारण ही कोई ध्वनि ध्वनि मोटी है या पतली है, इसकी पता लगाया जाता है। किसके द्वारा सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण होता है? तो हवाई जहाज़ की उड़ान भरना, उसके कारण बहुत ही अधिक वायु प्रदूषण होता है, क्योंकि हमारे जो वायु होता है वो आसमान में वायु जब चलती है तो वहाँ से उस से प्रदूषित गैस निकलता है, जिसके कारण हमारे जो वायु है वो प्रदूषित हो जाती है। तो इकहत्तर नंबर है, सेवेंटी वन नंबर, कौन सी प्रक्रिया प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती है? प्रकाश और ध्वनि दोनों में नहीं घटित होगी। तो ध्रुवण जो होता है वो हमारा, देखिए ध्वनि और प्रकाश दोनों में घटित नहीं हो सकता है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि का प्रभाव मानव के कान के में कितने समय तक रहता है? तो देखिए वन बाई टेन सेकेंड तक ध्वनि का प्रभाव हमारे कानों तक गूंजता रहता है, यानी रहता है कानों में। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, ध्वनि तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो ध्वनि तरंगे हमारे परिवर्तन के कारण ही प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं, क्योंकि आप लोग देखिए कोई मंदिर या कोई रूम में बंद कमरा में जाइएगा तो वहाँ पे आवाज़ लगाइएगा तो आपका जो आवाज़ होगा वो परिवर्तन होगा, यानी टकराएगा जो एक दीवार से या किसी भी चीज़ से टकराएगा, जिसके कारण आपका प्रतिध्वनि उत्पन्न होगा। यही कारण है कि हमारा प्रतिध्वनि उत्पन्न होता है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy four number, seventy four number, एक व्यक्ति को अपनी प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल से कितने दूरी खड़ा रहना चाहिए? तो देखिए सिक्सटी फाइव मतलब फिफ्टी सिक्स फीट पर खड़ा होना चाहिए। ये भी क्वेश्चंस महत्वपूर्ण है, सारे क्वेश्चंस महत्वपूर्ण है, आप लोग इस क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके एग्जाम्स में जाइएगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेथोस्कोप ध्वनि के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह हमारा परावर्तन के सिद्धांत पर ही कार्य करता है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, किस एक प्रकार की तरंग का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? तो अवरक्त तरंग का। हम आप लोगों को बता दें ध्वनि का है, यानी टोटल मैंने 200 क्वेश्चंस को मेंशन किया है, जिसमें पूरे फिजिक्स के टोटल महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को कवर करने का प्रयास किया है और उम्मीद के साथ पूरा कर सकते हैं कि यह पूरे के पूरे 200 क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स के व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट नंबर, एक जेट वायुयान दो मैक के वेग से हवा उड़ रहा है, जब ध्वनि का वेग इतना मीटर पर सेकंड हो तो वायुयान की चाल कितनी होगी? तो देखिए ये इसमें हम लोग सीधे इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए इसमें ये three three two into two से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा प्राप्त होगा two into two equal to four और टू इंटू थ्री सिक्स और टू इंटू थ्री सिक्स, यानी छः सौ चौंसठ मीटर पर सेकेंड। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन, इस टाइप के न्यूमेरिकल्स जो आएंगे उसको इसी पे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर, लगभग बीस डिग्री सेंटीग्रेड के तापक्रम पर किस माध्यम में ध्वनि का गति अधिकतम हो होगी? तो लोहा में। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का प्रयोग किया जाता है, तो सोनोग्राफी में हम लोग पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग करते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी तरंगें शून्य में संचरण नहीं कर सकती? तो ध्वनि हमारे शून्य में संचरण नहीं कर सकती है, तो क्योंकि इसीलिए आप लोग अंतरिक्ष में जाइएगा तो वहाँ पे ध्वनि नहीं सुनाई देती। वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा रिजुरेखन के लिए प्रयुक्त होता है क्या कहलाता है? तो सोनार। तो क्योंकि सोनार के कारण ही हम लोग समुद्र में या कोई भी मतलब चीज़ में अगर हमारी कोई नवाई या नाव या पनडुब्बी जहाज़ खो जाता है तो सोनार के मदद से हम लोग उसे ढूंढते हैं, पता लगाते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी पर एट्टी थ्री नंबर, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? तो ये हमारा अनुप्रस्थ तरंग होता है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा वीडियो का क्वालिटी अच्छा नहीं है तो इसीलिए आप लोग इसे तीन सौ साठ पी में मोड में कर लीजिएगा, तो आप लोगों को टोटल क्वेश्चंस क्लियरली दिखाई देगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए किस घटना के आधार पर प्रकाश तरंगों के अनुप्रस्थ होने की पुष्टि होती है? तो देखिए ध्रुवण के कारण ही अनुप्रस्थ होने की पुष्टि होती है। ये सारे क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हैं, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग जनरल लेवल्स के क्वेश्चंस हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की थी? तो मैक्सवेल ने ही किया था, ये आप लोग टेंथ क्लास में पढ़े होंगे। किसने सर्वप्रथम यह दिखलाया कि प्रकाश तरंगों का विवर्तन होता है? तो ग्रेमाल्डी ने ही दिखाया था विवर्तन को। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सिद्धांत प्रकाश के तरंग की प्रकृति को पुष्टि करता है? तो देखिए प्रकाश के व्यक्तिकरण का सिद्धांत हमारे देखिए प्रकाश का जो व्यक्तिकरण का सिद्धांत होता है वही हमारा प्रकाश के तरंग की प्रकृति को पुष्टि करता है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये भी महत्वपूर्ण है, चंद्रमा से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को लगभग कितना समय लगता है? तो ये आप लोगों को पता होगा, आठ मिनट छः सोलह पॉइंट सिक्स सेकेंड लगता है। इसके पहले मैंने ये क्वेश्चन चंद्रमा से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को लगभग कितना समय लगता है? तो एक सेकेंड लगता है, पूरा एक सेकेंड ही लगता है। इसी से आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि कितना स्पीड में चलता है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में प्रकाश की गति कितनी होती है? तो वायु में हमारे प्रकाश की गति तीन गुने दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है। यहाँ पे थोड़ा गलती से टाइपिंग हुआ है क्योंकि थोड़ा पावर में एट देने में ना प्रॉब्लम्स होता है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई नहीं देता है, दिखाई देता है? तो देखिए सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का किरीट, जो कोरोना भाग ही होता है ना, किरीट यानी कोरोना जिसे हम लोग कहते हैं, ये कोरोना नहीं, ये दूसरा कोरोना है, सूर्य के जो पार्ट्स में होते हैं वही सिर्फ दिखाई देता है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन से 104 नंबर, पानी से भरे किसी बर्तन में पड़ा एक सिक्का किस कारण थोड़ा उठा हुआ प्रतीत होता है? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। प्रकाश के अपवर्तन के कारण काफ़ी सारे घटनाएं, अगर आप लोग प्रकाश के अपवर्तन क्लास टेंथ में पढ़े होंगे तो इसके उदाहरण को समझ लेंगे, और उदाहरण ऑब्जेक्टिव्स में काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं और ये पूछे जाते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। देखिए ये है हमारा, देखिए पानी में डुबोई एक घड़ी किस संवृत्ति के कारण मुड़ी हुई प्रतीत होती है? तो ये भी हमारे अपवर्तन के कारण होता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके कारण आकाश का नीला रंग प्रतीत होता है? प्रकीर्णन के कारण। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय आसमान में लाल रंग किसके कारण होता है? प्रकीर्णन के कारण। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? तो बैगनी का। और सूखा बालू चमकीला क्यों दिखाई देता है जबकि गीला बालू यदि हीन होता है? तो इसका कारण हमारा परावर्तन है। परावर्तन के कारण ही सूखा बालू पे आप लोग देखिएगा प्रकाश पड़ता है तो उसको आप वो परावर्तन कर देता है, जिसके कारण वो चमकीला दिखाई देता है। पेरिस्कोप बनाने में कौन सा दर्पण का प्रयुक्त होता है? तो हम लोग समतल दर्पण का उपयोग करते हैं पेरिस्कोप बनाने में। तो साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का परिणाम है? तो बहुली परिवर्तन और व्यक्तिकरण का। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन है 103 नंबर, पिछली साइड के ट्रैफिक को देखने के लिए ऑटोमोबाइल में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? और, और, और उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी बढ़िया लगा होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक और नए सेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।